Hello everyone, a very good afternoon and welcome to the Preprise online classes. Preprise के इस ऑफिशियल YouTube चैनल पे आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। ठीक है, तो जैसा कि आपने थंबनेल में देखा होगा कि आज हम डिस्कस करने वाले हैं कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। ठीक है, कंप्यूटर्स के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो हम डिस्कस करने वाले हैं जो JOIT के एग्जाम्स में आ सकते हैं। ठीक है, समझ गए। ये आपके पास सबसे पहला टॉपिक है। इस टॉपिक को अगर आप ध्यान से देखोगे, ठीक है, तो इस टाइप का जो क्वेश्चन है सबसे पहला क्वेश्चन, ठीक है, तो सबसे पहले आपने क्या करना है कि वीडियो को शेयर कर देना है। ठीक है जी, वेरी गुड आफ्टरनून। तो जल्दी से जुड़ जाइए सेशन में। सेशन जो अब हमारा स्टार्ट हो चुका है, तो जल्दी से सेशन में जुड़ जाइए और जिनको स्क्रीन पे सबसे पहला क्वेश्चन दिख रहा है उस क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। ठीक है, इसमें हमारे पास जो एक हेक्साडेसिमल नंबर जो वो आपको देखने को मिलेगा, ए बी सी सिक्सटीन बेस है। बेस को देखते ही आपको पता चल जाना चाहिए कि आपके पास जो नंबर है वो कैसा है, एक हेक्साडेसिमल नंबर है। तो आपको क्या करना है, इस हेक्साडेसिमल नंबर को कन्वर्ट करना है किसमें, ऑक्टल नंबर में। ठीक है, इसको कन्वर्ट करना है अपने ऑक्टल नंबर में, तो जल्दी से इसको कन्वर्ट करिए ऑक्टल नंबर में, क्या बनेगा। ठीक है, कल ही हमने जो था वो डिस्कस किया था नंबर सिस्टम से रिलेटेड, वही इसी से रिलेटेड जो सबसे पहला क्वेश्चन है ये। ठीक है, बनाइए जल्दी से इस क्वेश्चन को। पंकज पंडित जी बोल रहे सर एक भी क्वेश्चन नहीं आया था पुलिस में आपको करवाया। देखिए मैथ्स के क्वेश्चन है तो जरूरी नहीं कि हूबहू वैसे ही क्वेश्चन आए। ठीक है, आप एक भी ऐसा टॉपिक बता दो जिस टॉपिक को हमने यहाँ पे डिस्कस नहीं किया था और वो पुलिस के एग्जाम में आया हुआ था क्वेश्चन। ठीक है, एक भी ऐसा क्वेश्चन बता दो, हूबहू क्वेश्चन कभी भी नहीं आता है एग्जाम में। अगर मैथ्स की बात करें तो हूबहू ऐसा नहीं होगा कि जो क्वेश्चन यहाँ पे करवाए वही उठ के आपको क्या आ जाएगा, एग्जाम में आ जाएगा। हाँ, उस टॉपिक से रिलेटेड जिस टाइप के क्वेश्चंस हमने किए थे, अगर वैसे क्वेश्चंस एग्जाम में नहीं आए थे तब आप जो वो बोल सकते हो कि पुलिस के एग्जाम में नहीं आया था। अगर आपका पेपर पुलिस का अच्छा नहीं हुआ है, इसका मतलब ये नहीं है कि आप सामने वाले को ब्लेम करो, ठीक है। आप एक भी क्वेश्चन बता दीजिए कि सर ये वाला क्वेश्चन है, ये इस पर्टिकुलर टॉपिक में से था और इस टॉपिक को हमने डिस्कस नहीं किया था, या इस टाइप का क्वेश्चन जो था हमने डिस्कस नहीं किया था, ठीक है। एक भी टॉपिक बता दो आप, एक भी टॉपिक, अगर एक भी क्वेश्चन बता दिया आपने तो समझ गए, ठीक है। तो बनाइए इसको, इस क्वेश्चन का क्या आंसर होगा, फाइव टू सेवन फोर के साथ जा रहे हैं कि फाइव टू सेवन फोर जो है वो इसका आंसर होगा, ठीक है। अब जैसे मैंने यहाँ पे दिया कि ए बी सी सिक्सटीन जो है उसको आपने ऑक्टल में कन्वर्ट करना है, ठीक है। अब ऑक्टल में कन्वर्जन आएगी तो जरूरी नहीं एग्जाम में आपको यही वाला हूबहू क्वेश्चन जो वो उठा के डाल देंगे। हो सकता है ये क्वेश्चन मैंने खुद से बनाया हो, ठीक है, हो सकता है क्वेश्चन मैंने खुद से बनाया, जो पेपर सेट करेगा वो अपने तरीके से, ठीक है। टॉपिक देखिए, समझिए कि क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करते हैं, ठीक है। क्वेश्चन को सॉल्व करना सीखिए, रटना मत सीखिए कि जो क्वेश्चन मैंने करवाया उसको रट लिया आपने और आपने एग्जाम में वैसा ही क्वेश्चन ढूंढा कि वैसा ही क्वेश्चन आ जाए, ठीक है। वो जीके में ऐसा हो सकता है कि हूबहू वैसा ही क्वेश्चन आ जाए। मैथ्स, रीजनिंग, कंप्यूटर्स, ये कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं, ठीक है, समझ गए, जो लॉजिकल टॉपिक्स हैं उसमें इस तरह का कभी भी नहीं होता कि हूबहू आपको क्वेश्चन मिलेगा, ठीक है। <clears throat> ओके, तो हम किस तरह से करते हैं, आपको पता है कि ऑक्टल हेक्साडेसिमल नंबर्स को जो है हम एक डिजिट को जो है वो फोर बाइनरी डिजिट्स में लिखते हैं, ठीक है। अब आपको पता है कि ए जो है वो दस होता है, बी इलेवन होता है, सी आपके पास क्या होता है, ट्वेल्व होता है, ठीक है। अगर मैं ए की बात करूं तो ए को किस तरह से लिखेंगे हम, ठीक है, टेन को हम किस तरह से लिख सकते हैं, एट जीरो वन जीरो, ठीक है। टेन की बात करें अगर हम तो टेन को किस तरह से लिख सकते हैं हम, इस तरह से, ठीक है। इलेवन की बात करें तो एट टेन इलेवन, ट्वेल्व की बात करें तो वन वन जीरो जीरो। इस तरह से हम जो कर सकते हैं हेक्साडेसिमल नंबर को बाइनरी में कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। ये हेक्साडेसिमल नंबर है, इसको हमने बाइनरी में कन्वर्ट कर दिया। अब अगर आपको ऑक्टल में जाना है तो आपको पता है कि ऑक्टल में पेयर जो बनता है वो तीन का बनता है, ठीक है। पहला पेयर ये बन गया तीन का, दूसरा पेयर ये बन गया तीन का, तीसरा पेयर ये बन गया तीन का, चौथा पेयर ये बन गया तीन का, ठीक है। तो यहाँ से क्या बन रहा है आपके पास चार और एक पाँच, ठीक है। यहाँ से बन रहा है आपके पास दो, ये बन रहा है आपके पास चार दो छः और एक सात, और यहाँ से आपके पास चार, तो पाँच दो सात चार, इसको जो है वो आप कन्वर्ट कर सकते हो किसमें, ऑक्टल में। अगर आपको इस हेक्साडेसिमल नंबर को ऑक्टल में लिखना है तो ऑक्टल में कैसे लिखेंगे, पाँच दो सात चार, पाँच दो सात चार ये रहा आपके पास, ठीक है, ऑप्शन सी। ऑप्शन ए क्यों नहीं होगा, क्योंकि ऑप्शन ए के नीचे जो है वो बेस नहीं लिख रखा है, बेस नहीं लिख रखा है, इट मीन्स ये हेक्साडेसिमल नंबर भी हो सकता है, ये आपके पास डेसिमल नंबर भी हो सकता है, ठीक है।
जनरली तो ऐसा होता है कि अगर बेस नहीं लिखा है तो वो एक डेसिमल नंबर होता है, ठीक है। इसलिए हमने जो वो ऑप्शन ए को नहीं लिया, हमने कौन से ऑप्शन को लिया, ऑप्शन सी को, क्योंकि उसके नीचे बेस दिया हुआ था, ठीक है। तो बेस क्या डिफाइन करता है कि नंबर कैसा है आपका, बाइनरी है, डेसिमल है, ऑक्टल है या हेक्साडेसिमल है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ठीक है, कोई और वर्ड भी लिख सकते थे, ऐसा नहीं कल हमने क्वेश्चन करवाया कुछ और करवाया, ठीक है। आप दीजिए उसको हम कन्वर्ट करके बता देंगे, तो जरूरी नहीं ये वर्ड क्यों लिखा। बनाइए इस क्वेश्चन को, worksheet in M S Excel, ठीक है। जिन्होंने एम एस एक्सेल पे काम किया है, जिन्होंने एम एस एक्सेल को पढ़ा है, ठीक है, उसमें आपको बताया गया है कि a worksheet in M S Excel can be open by clicking, ठीक है, कि अगर आपको क्या करना है, किसी वर्कशीट को ओपन करना है किसमें, एम एस एक्सेल में, तो आपको कौन से बटन पे क्लिक करना है, ठीक है, ओपन बटन पे, स्टार्ट पे, क्लोज पे या नन ऑफ दीज पे, ठीक है। देखिए जो भी रिपीटिशन मांग रहे हैं वो कल वाला लेक्चर देख लेना, क्योंकि जो पिछला क्वेश्चन है उससे रिलेटेड हमने पूरा का पूरा सेशन किया था कल नंबर सिस्टम, ठीक है। तो जो रेगुलर स्टूडेंट है, कल वाले स्टूडेंट हैं, उनको पता है कि किस तरह से कन्वर्ट करना है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को मैं रिपीट नहीं करूंगा। ओपन बटन, ठीक है, ओपन बटन के साथ जा रहे हैं कि ओपन बटन करेंगे, जी नहीं, इसका आंसर होगा आपके पास नन ऑफ दीज, ठीक है, नन ऑफ दीज होगा, क्योंकि अगर आपको क्या करना है, किसी भी वर्कशीट को एम एस एक्सेल में ओपन करना है तो हम जो है वो क्लिक करते हैं सबसे पहले फाइल मेन्यू पे जाके, ठीक है, फाइल मेन्यू पे जाके आप क्लिक करोगे, उसके बाद आपने क्या करना है, न्यू पे जाना है और आपने क्या करना है, एक नई जो है वो शीट उस तरह से आप ओपन कर सकते हो, ठीक है। ये क्वेश्चन किस तरह से कि आपके पास एम एस एक्सेल खुला है और आपको क्या करना है, एक नई वर्कशीट उसमें क्या करनी है, ओपन करनी है। तो नई वर्कशीट ओपन करने के लिए आपको खाली क्या करना है, सबसे ऊपर यहाँ पे अगर आप एम एस एक्सेल खोलोगे तो यहाँ पे आपको एक फाइल मेन्यू दिखेगा, ठीक है, इस तरह से फाइल वाला दिखेगा आपको, वहां पे जाना है आपको, वहां पे क्लिक करोगे आपको एक न्यू वाला टैब मिलेगा, उसके ऊपर आपको क्या करना है, टैप करना है और वहां से आपकी जो वो नई फाइल ओपन हो जाएगी, ठीक है, समझ गए। अगला क्वेश्चन देखिए, you can print in Excel, ठीक है, एक्सेल में आप क्या चीज प्रिंट कर सकते हो, कमेंट्स प्रिंट कर सकते हो, वर्कशीट को प्रिंट कर सकते हो, range of cells by range name इसको प्रिंट कर सकते हो, या ऑल ऑफ दीज, ठीक है जी बिल्कुल। फाइल और न्यू में जाना, भूपेंद्र चौहान जी बिल्कुल सही बोल रहे हैं कि आपको क्या करना है, फाइल और न्यू में जाना है, ठीक है। एक आंसर जो था पिछले क्वेश्चन का बिल्कुल सही आया है कि उसमें क्या जाना था आपको, पहले फाइल पे क्लिक करना था, उसके बाद आपको न्यू पे क्लिक करना है, ठीक है।
इसको बताइए कि आप एक एक्सेल शीट पे, ठीक है, अगर आप क्या कर सकते हो, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में क्या चीज प्रिंट कर सकते हो, सिर्फ कमेंट प्रिंट आउट कर, प्रिंट कर सकते हो, वर्कशीट को प्रिंट कर सकते हो पूरी की पूरी, या ठीक है range of cells by range, ठीक है, मतलब एक पर्टिकुलर रेंज को प्रिंट कर सकते हो सेल्स की, या सभी को प्रिंट कर सकते हो। जी बिल्कुल, ऑल ऑफ द दीज, ठीक है, ऑल ऑफ एबव मीन्स आप क्या कर सकते हो, सबको एक्सेल पे क्या कर सकते हो, प्रिंट कर सकते हो, ठीक है। अगर आपको किसी कमेंट्स को प्रिंट करना है तो उसको आप अलग से प्रिंट कर सकते हो, ठीक है, पूरी की पूरी वर्कशीट को प्रिंट करना है उसको भी प्रिंट कर सकते हो, ठीक है, या एक पर्टिकुलर रेंज ऑफ सेल को अगर आपने प्रिंट करना है उसको भी आप क्या कर सकते हो, प्रिंट कर सकते हो, ठीक है। जस्ट आपको क्या करना है, उस पर्टिकुलर चीज को, ठीक है, माउस से ड्रैग करके उस पर्टिकुलर चीज को आपने सेलेक्ट करना है, उसको प्रिंट कमांड देनी है, वो क्या हो जाएगा, प्रिंट हो जाएगा। समझ गए? आगे देखिए, ठीक है, ये नेटवर्किंग से रिलेटेड क्वेश्चन है, ये नेटवर्किंग से रिलेटेड क्वेश्चन है। The ground station in V sat communication is called, ठीक है, जो बी सैट होता है हमारा, ठीक है, वेरी स्मॉल अपर्चर टर्मिनल, ठीक है, सैटेलाइट कम्युनिकेशन में जो है इसको यूज किया जाता है। V sat means a very small aperture terminal, ठीक है, फुल फॉर्म होती है इसकी a very small aperture terminal, ठीक है, ये इसकी क्या होती है, फुल फॉर्म होती है। आपको बोला गया है कि जब इस बी सेट कम्युनिकेशन में ग्राउंड स्टेशन पे जिसको यूज किया जाता है उसे क्या बोला जाता है, ठीक है, जो ग्राउंड स्टेशन पे बी सेट कम्युनिकेशन होती है उस पर्टिकुलर, जी बिल्कुल हब बोलते हैं उसको, बिल्कुल सही आंसर है ऑप्शन बी हब, ठीक है। हब आपके पास एक डिवाइस होता है जिस डिवाइस के, के साथ आप क्या कर सकते हो, बहुत सारी अनदर डिवाइसेस को या बहुत सारे यूजर्स को कनेक्ट कर सकते हो, ठीक है। जैसे इस तरह से आपके पास एक हब है, ठीक है, तो एक आपके पास सेंट्रल हब होगा, वहां से आप क्या कर सकते हो, बहुत सारे यूजर्स को कनेक्ट कर सकते हो, ठीक है। तो ग्राउंड पे जो आपके पास ये बी सेट कम्युनिकेशन के लिए यूज किया जाता है उसको क्या बोलते हैं हम, हब बोलते हैं, ठीक है। तो हब के साथ जो भी जा रहे हैं बिल्कुल सही जा रहे हैं जी बिल्कुल। फोर्थ का जो है वो ऑप्शन बी होगा, हब होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, next question, the loss in signal power as light travel down in fibre, ठीक है। ऑप्टिकल फाइबर की बात करें अगर हम, तो आपके पास इस तरह से एक ऑप्टिकल फाइबर होती है, ठीक है, जिसके थ्रू हम जो वो किसके लिए यूज करते हैं, हम इसको डाटा ट्रांसमिशन के लिए यूज करते हैं ऑप्टिकल फाइबर केबल को, ठीक है। तो उसमें जब आपके पास क्या करती है, लाइट ट्रेवल करती है, कुछ इस तरह से लाइट जो वो आपकी उसमें ट्रेवल करती है, ठीक है। जो सिग्नल है वो लाइट की फॉर्म में ट्रेवल करता है और कुछ इस तरीके से क्या करता है, ट्रेवल करता है। इस तरीके से क्यों ट्रेवल करता है, क्योंकि ये जो वर्क करती है वो किस पे वर्क करती है, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन पे, ठीक है। तो इसमें आपको बोला गया है कि इसमें जो सिग्नल का लॉस होता है उस सिग्नल के लॉस के लिए एक पर्टिकुलर वर्ड यूज किया जाता है, उसको क्या बोलते हैं हम।
ठीक है, ये पूछ रहे कि difference between hub, switch, router, repeater and gateway. ठीक है, तो हब जो आपके पास एक इंटेलिजेंट डिवाइस नहीं है, स्विच जो आपके पास एक इंटेलिजेंट डिवाइस है। ठीक है, क्योंकि स्विच के थ्रू हम क्या कर सकते हैं, पर्टिकुलर एड्रेसेस जो वो सेंड कर सकते हैं कि किसी पर्टिकुलर पर्सन तक ही आपने क्या करना है, इस इन्फॉर्मेशन को पहुंचाना है। ठीक है, हब में ऐसा नहीं होता, हब में आपकी इन्फॉर्मेशन को जो वो हर कोई एक्सेस कर सकता है। ठीक है, आपके डाटा को हर कोई एक्सेस। जी बिल्कुल, अटेन्यूएशन जो है इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर होगा कि the loss in signal power as light travels down the fibre is called, उसको क्या बोलते हैं हम, अटेन्यूएशन बोलते हैं। ठीक है, उस लॉस को पर्टिकुलर वर्ड ना दिया गया है, उसको हम क्या बोलते हैं, attenuation. How many types of cell references are available in MS Excel? अगर MS Excel की बात करें तो उसमें आपको सेल रेफरेंसेस देखने को मिलते हैं, वो कितने टाइप के सेल रेफरेंसेस आपको देखने को मिलते हैं MS Excel में? जी बिल्कुल, अटेन्यूएशन के साथ जो भी जा रहे हैं बिल्कुल सही जा रहे हैं कि अटेन्यूएशन जो है वो इसका आंसर होगा, ऑप्शन बी के साथ जा रहा है जी थ्री, बिल्कुल सही है। इस क्वेश्चन का आंसर थ्री होगा कि हमें जो है वो MS Excel में तीन टाइप के रेफरेंसेस जो हैं वो देखने को मिलते हैं। ठीक है, बताइए तीन टाइप के रेफरेंसेस कौन कौन से देखने को मिलते हैं आपको? ठीक है, देखिए क्वेश्चन जिसको नहीं दिख रहा है। ठीक है, तो तीन टाइप के देखने को मिलते हैं आपको, एक रिलेटिव सेल रेफरेंसेस, ठीक है, एक आपके पास होते हैं एब्सोल्यूट सेल रेफरेंसेस, और तीसरा जो होता है आपके पास वो होता है एक रिलेटिव होता है, एक एब्सोल्यूट होता है, और तीसरा आपको मिक्स्ड सेल रेफरेंसेस देखने को मिलेंगे। ठीक है, एक एब्सोल्यूट, एक रिलेटिव सेल रेफरेंसेस और एक आपके पास मिक्स्ड सेल रेफरेंसेस। तो ये तीन जो है वो सेल रेफरेंसेस आपको देखने को मिलते हैं एक MS Excel में। ठीक है, तो ऑप्शन बी जो है इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, the operation of combining two cells into a single cell. ठीक है, अगर आपको क्या करना है MS Excel में दो सेल्स हैं, ठीक है, सेल्स क्या होते हैं आपके पास इस तरह से, जो भी आपको MS Excel की शीट दिखेगी कुछ इस तरह की शीट दिखेगी और उसमें आपको जो इस तरह से छोटे छोटे बॉक्सेस मिलेंगे। ठीक है, इस तरह से आपको जो वो छोटे छोटे बॉक्सेस जो वो देखने को मिलते हैं। तो एक पर्टिकुलर बॉक्स को हम क्या बोलते हैं, सेल बोलते हैं। ठीक है, एक पर्टिकुलर बॉक्स जो होता है इस पर्टिकुलर बॉक्स को हम क्या बोलते हैं, सेल बोलते हैं। ठीक है, अगर आपको दो बॉक्सेस को मर्ज करना है तो उन दो बॉक्सेस को कंबाइन करने के लिए जी बिल्कुल मर्ज सेल का यूज करते हैं हम यहाँ पे। ठीक है, अगर दो बॉक्सेस को हमको कंबाइन करना है, ठीक है, मींस एक सिंगल बॉक्स बनाना है, एक सिंगल सेल की फॉर्म में कन्वर्ट करना है, तो उसको हम मर्ज सेल्स, ठीक है, सेल्स को क्या करते थे हम, मर्ज कर देते हैं। जी बिल्कुल ऑप्शन बी के साथ जा रहे हैं, बिल्कुल सही जा रहे हैं। आगे देखिए, जी बिल्कुल, अब आपको अगर कोई चार्ट क्रिएट करना है, ठीक है, MS Excel में चार्ट क्रिएट करना है, तो चार्ट क्रिएट करने के लिए जो है वो आपको किस ऑप्शन का यूज करना है?
ठीक है, अगर आपको एम एस एक्सेल में, ये बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन है एम एस एक्सेल के, ठीक है, जो जेओ के पेपर में आपने एम एस एक्सेल के क्वेश्चन देखे होंगे, ठीक है, जिसमें आपको जो वो सॉल्व करना होता था, जी बिल्कुल, जिसमें आपको क्या करना है, इस तरह से कुछ चार्ट्स दिए होते हैं आपको और उसमें आपको क्या करना होते हैं, उनके आंसर्स बताने होते हैं, वो वाले क्वेश्चन भी हम क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। ठीक है, फॉर्मूला ट्रांसलेशन या जो आपके पास जो फॉर्मूला ट्रांसफॉर्मेशन की फॉर्मूलाज कैसे यूज करते हैं हम किसमें, एक एम एस एक्सेल में। जी बिल्कुल, चार्ट विजार्ड बिल्कुल सही आंसर है इसका कि अगर आपको चार्ट क्रिएट करना है किसमें, एम एस एक्सेल में, तो आपको किस ऑप्शन पे जाना है, चार्ट विजार्ड ऑप्शन पे जाना है। ठीक है, समझ गए। इंसर्ट में जाओ, आपको दिख जाएगा चार्ट विजार्ड ऑप्शन, ठीक है, उस पर जाना है आपको, चार्ट वहां से आपको क्या कर देना है, इंसर्ट कर देना है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, the slide is a feature of, slide जो है वो किसका फीचर है। देखिए समझाना भी होता है, फास्ट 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 सिर्फ क्वेश्चन पढ़ के उसके ऑप्शन ही नहीं देने हैं, समझ गए, आपको चीजें समझ में आनी चाहिए, नहीं तो फिर आप दूसरे स्टूडेंट की तरह बोलोगे कि जो आपने करवाया वो तो पेपर में आया नहीं था। ठीक है जी, हो सकता है कुछ क्वेश्चंस हों भी इसमें जो भी पूछ रहे हैं रोहित गुलेरिया जी, ठीक है, और हो सकता है कुछ क्वेश्चन उसमें ना भी हो, समझ गए जी बिल्कुल। पीपीटी पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन में जो आपको स्लाइड्स देखने को मिलती है, ठीक है, क्योंकि जब आप एमएस वर्ड पे जाओगे तो एमएस वर्ड में आपको पेजेस देखने को मिलते हैं, ठीक है, एमएस एक्सेल पे जाओगे तो एमएस एक्सेल की शीट्स होती हैं, ठीक है। स्लाइड की जब बात करते हैं तो स्लाइड्स हम किसके अंदर बनाते हैं, स्लाइड्स बनाते हैं हम किसमें, एमएस पावर पॉइंट में, ठीक है, प्रेजेंटेशन वाला जो सॉफ्टवेयर होता है उसमें हम जो वो क्या करते हैं, स्लाइड्स बनाते हैं, ठीक है जी बिल्कुल। पावर पॉइंट जिसका भी आंसर बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट देखिए, right clicking something in PowerPoint, तो ये सारे काम जो हैं वो आप कर सकते हो, ठीक है। आप क्या करिए, पावर पॉइंट को ओपन कीजिए, एमएस वर्ड को ओपन कीजिए, एमएस एक्सेल को ओपन कीजिए, ठीक है। जो जो भी चीजें जहां जहां भी क्लिक करना है क्लिक करके देखिए कि क्या आपने वहां पे जो क्लिक किया क्या वो ऑप्शन से मैच कर रहा है या नहीं मैच कर रहा है, ठीक है। तो ये चीजें ज्यादा तब याद रहेंगी जब आप उसको प्रैक्टिकली करोगे, ठीक है। तो आपने पावर पॉइंट ओपन करना है और उसमें राइट क्लिक करना है, ठीक है। पावर पॉइंट ओपन करना है और उसमें आपने क्या करना है, राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद आपको क्या देखने को मिलेगा, आपको देखने को मिलेगा कि एक शॉर्टकट मेन्यू खुल जाता है, ठीक है। इस तरह से आपके पास जो एक शॉर्टकट मेन्यू खुल जाता है, जो भी आपको ऊपर जो फाउंट या आपके पास कलर चेंज करने के लिए, ठीक है, टेक्स्ट का साइज बढ़ाने के लिए, घटाने के लिए कौन सी लैंग्वेज चूज करनी है, उसका जो आपके पास एक शॉर्टकट मेन्यू जो वो वहाँ पे क्रिएट होके आ जाता है, समझ गए जी बिल्कुल। Open a shortcut menu listing for the object, बिल्कुल सही आंसर है, जिसका भी ऑप्शन सी है बिल्कुल सही है इसका, ठीक है। ये चीजें करके देखनी है आप। हनु सिंह जी बोले कि सर तो प्लीज थोड़ा फास्ट करवाओ, ठीक है। अगर आपको फास्ट देखना है वीडियो तो आप जब वीडियो अपलोड हो जाती है उसके बाद भी आप वीडियोस को देख सकते हो, ठीक है, फास्ट फॉरवर्ड करके देख लीजिए।
Which of the following button for align is absent in the format toolbar in PowerPoint? ठीक है, पावर पॉइंट में अगर आप लास्ट में देखोगे तो आपको एक इस तरह से फॉर्मेट टूल बार दिखेगा, इस तरह से, ठीक है। इसमें जाइएगा जब भी जो मेन्यू वाला आपके पास जो होता है टैब, ठीक है, एक ऊपर आपके पास क्या होता है, टाइटल बार होती है, उसके बाद एक मेन्यू बार होती है। तो मेन्यू बार के सबसे लास्ट में देखोगे आपको एक फॉर्मेट टूल बार मिलेगा, उसमें आपको बोला गया है कि पावर पॉइंट में कौन सी अलाइनमेंट नहीं होती, लेफ्ट नहीं होती, राइट नहीं होती, सेंटर नहीं होती, या नन ऑफ दीज। जी बिल्कुल नन ऑफ दीज, बिल्कुल सही है आपका नन ऑफ दीज जो अब इस क्वेश्चन का आंसर होगा, ठीक है। क्योंकि अगर अलाइनमेंट की बात करें तो आप लेफ्ट में भी अलाइन कर सकते हो पावर पॉइंट में, राइट में भी अलाइन कर सकते हो, सेंटर में भी अलाइन कर सकते हो, इवन टॉप में भी अलाइन कर सकते हो और बॉटम में भी अलाइन कर सकते हो, ठीक है। जब आप अपना माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट खोलोगे तो फॉर्मेट पे जब आप क्लिक करोगे तो बिल्कुल लास्ट में देखना एक एक से बॉक्स बना होगा, उस बॉक्स में इस तरह से अलाइन लिखा होगा, ठीक है, एक बॉक्स में इस तरह से अलाइन लिखा होगा, तो वहां पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करोगे तो एक लिस्ट खुलेगी इस तरह से, ठीक। क्लिक करोगे तो आपको सामने जो एक लिस्ट खुलेगी, उस लिस्ट में देखोगे लेफ्ट अलाइन भी होगा, राइट अलाइन भी होगा, सेंटर अलाइन होगा, टॉप अलाइन होगा, बॉटम अलाइन होगा, सारी के सारी अलाइनमेंट आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, नन ऑफ दीज, ठीक है, नन ऑफ दीज जो है इस क्वेश्चन का आंसर होगा। आगे, the best way to insert a new slide in presentation, ठीक है, अगर आपको क्या करना है, किसी प्रेजेंटेशन में नई स्लाइड को इंसर्ट करना है तो उसका सबसे बेस्ट तरीका क्या है? ठीक है, तो हम नेक्स्ट टाइम से कोशिश करेंगे कि हम जो है वो साथ में पिक्चर्स भी इंसर्ट करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। जो भी आपकी पिक्चर्स होती हैं किसकी, एम एस ऑफिस की है, या अगर एक्सेल के बारे में पढ़ रहे हैं तो एक्सेल की जो भी पिक्चर है, या एक्सेस की पिक्चर है आपके पास, या पावर पॉइंट की पिक्चर है, ठीक है, ये बिल्कुल ये स्लाइड शॉर्टर व्यू होता है इसका, ऑप्शन डी जो है इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा, ठीक है। अगर आपको क्या करना है, बेस्ट तरीके से नई स्लाइड को प्रेजेंट करना है तो उसका जो सही ऑप्शन है वो है स्लाइड शॉर्टर व्यू से जो है वो आप क्या कर सकते हो, इजीली इंसर्ट कर सकते हो नई स्लाइड, ठीक है। Next, the special effects used to introduce slides in presentation of PowerPoint, ठीक है। अब पावर पॉइंट में कई बार जब आप स्पेशल इफेक्ट्स यूज करते हो, स्पेशल इफेक्ट्स मींस जैसे इस तरह से है, ठीक है। तो अगर इसमें मैंने स्पेशल इफेक्ट्स यूज किए होते तो जैसे ये क्वेश्चन पहले आता, फिर उसके बाद पहला ऑप्शन आता, फिर दूसरा आता, फिर तीसरा आता, फिर चौथा आता, ठीक है। या कुछ और भी अलग अलग टाइप के जो वो इफेक्ट्स आपको देखने को मिलते हैं अपनी प्रेजेंटेशन को ज़्यादा इफेक्टिव बनाने के लिए, ठीक है। तो वो इफेक्ट्स जो हैं वो आपको कौन से टूल बार में मिलते हैं, ठीक है, वो इफेक्ट्स आपको कौन से टूल बार में मिलते हैं, जी बिल्कुल, उसको क्या बोलते हैं हम, ट्रांजिशन। अगर आप देखोगे तो जो आपका ऊपर आपके पास टाइटल मेन्यू होता है जिसके ऊपर फाइल का नाम लिखा होता है, नीचे आपके पास जो मेन्यू होता है, ठीक है, समझ गए, ऊपर टाइटल बार होती है, नीचे आपके जो मेन्यू बार होता है। मेन्यू बार में अगर आप देखोगे तो दूसरे या तीसरे नंबर पे आपको इस तरह से ट्रांजिशन लिखा हुआ दिखेगा, ठीक है, इस तरह से आपको ट्रांजिशन दिखा हुआ लिखेगा। उस ट्रांजिशन पे अगर आप क्या करोगे, क्लिक करोगे तो आपको वो सारे के सारे इफेक्ट्स जो हैं वो देखने को मिल जाएंगे और आप कोई भी इफेक्ट यूज कर सकते हो जो भी आपको अच्छा लगता है, ठीक है जी बिल्कुल। ट्रांजिशन जो इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर होगा, ठीक है। तो क्लास के बाद जो आप इन सारी चीज़ों को देख सकते हो उन सॉफ्टवेयर्स को ओपन करके, ठीक है, एम एस वर्ड को ओपन करके। Bluetooth comes under which of the area network, ठीक है, जो ब्लूटूथ हम यूज करते हैं वो कौन से टाइप का नेटवर्क है? लैन, लोकल एरिया नेटवर्क है, ठीक है, मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क है, आपके पास वाइड एरिया नेटवर्क है या पर्सनल एरिया नेटवर्क है, ठीक है। अलग अलग टाइप्स के नेटवर्क्स होते हैं, जो भी हम कम्युनिकेशन के लिए कुछ नेटवर्क्स बनाते हैं, ठीक है, तो वो अलग अलग टाइप के नेटवर्क्स होते हैं जिसमें आपको बताना है कि जो ब्लूटूथ के थ्रू आप कनेक्टिविटी, ठीक है, जो ब्लूटूथ के थ्रू जो वो आप क्या बनाते हो, एक नेटवर्क बनाते हो, वो कौन से टाइप का नेटवर्क होता है? जी बिल्कुल, पर्सनल एरिया नेटवर्क होता है वो, ठीक है। वो कौन सा नेटवर्क होता है? वो आपके पास पर्सनल एरिया नेटवर्क होता है, ठीक है। सबसे बड़ा वाइड एरिया नेटवर्क कौन सा है? ठीक है, वाइड एरिया नेटवर्क की बात करें तो विश्व में जो सबसे बड़ा वाइड एरिया नेटवर्क है वो कौन सा है? हमारा इंटरनेट, ठीक है। इंटरनेट जो है वो वाइड एरिया नेटवर्क में आता है, ठीक है। Multiple repeaters in communication slides satellites transmissions are called, ठीक है, कि अगर आपको क्या करना है, सैटेलाइट कम्युनिकेशन यूज करनी है तो वहां पे क्या किए जाते हैं, मल्टीपल रिपीटर्स यूज किए जाते हैं। रिपीटर्स क्या होते हैं, आपके पास एक सर्किट होता है, एक रीजनरेटर सर्किट होता है जिसका काम होता है सिग्नल को एम्पलीफाई करना, ठीक है, जिसका क्या काम होता है, सिग्नल को एम्पलीफाई करना उसका काम होता है। कि कई बार जब होता है हमारा सिग्नल वीक हो जाता है तो उस सिग्नल को दोबारा से क्या करने के लिए, स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए, उसको एम्पलीफाई करने के लिए हम जो वो बीच बीच में रिपीटर सर्किट्स जो वो यूज करते हैं। तो multiple repeaters in communication satellite transition is called. अगर आपको क्या करना है, मल्टीपल रिपीटर्स यूज करने हैं तो उनको हम क्या बोलते हैं, ट्रांसपोंडर्स, ठीक है जी बिल्कुल। बैन इंटरनेट बिल्कुल सही बोला है आपने, ठीक है सुमन सोनी जी, ठीक है। तो ट्रांसपोंडर्स बोलते हैं हम उनको। ये कंप्यूटर नेटवर्क के क्वेश्चन हैं, ठीक है, ये जो क्वेश्चन है ये कंप्यूटर नेटवर्क के क्वेश्चन है। मॉड्यूलेटर नहीं बोलते, मॉड्यूलेटर का क्या काम होता है, ठीक है, उनको मॉड्यूलेटर नहीं बोलते हम, ठीक है। मॉड्यूलेटर का काम होता है सिग्नल को मॉड्यूलेट करना। मॉड्यूलेट मतलब वो क्या करता है कि अगर आपका कोई सिग्नल है उसके साथ एक कैरियर जो वो क्या कर देता है, ऐड कर देता है, ठीक है। कैरियर का क्या काम होता है, कैरियर उस सिग्नल को सेफली लेके जाता है, सिक्योर लेके जाता है, उस सिग्नल को उस सिग्नल में लॉस नहीं होने देता, ठीक है। तो मॉड्यूलेटर का वो काम होता है। मॉड्यूलेटर में जो अलग अलग टाइप की मॉड्यूलेशंस होती हैं, जैसे कि कुछ एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेटर्स होते हैं हमारे पास, कुछ फ्रिक्वेंसी मॉड्यूलेटर्स होते हैं, ठीक है। तो इस तरह के अलग अलग मॉड्यूलेटर्स होते हैं, तो उनको हम क्या बोलते हैं, ट्रांसपोंडर्स बोलते हैं। अगला देखिए, repeaters operate in which layer of OSI model, ठीक है। जब हम ओएसआई मॉडल्स के बारे में पढ़ते हैं, ठीक है, समझ गए, जब हम ओएसआई मॉडल्स के बारे में पढ़ते हैं तो ओएसआई मॉडल्स का क्या काम, सॉरी ओएसआई मॉडल्स में बोला रिपीटर जो है वो कौन सी लेयर में यूज किए जाते हैं, ठीक है। तो रिपीटर क्या है, एक तरह से एक हार्डवेयर डिवाइस है। तो मोस्टली हार्डवेयर डिवाइसेस जो यूज किए जाते हैं वो फिजिकल लेयर्स में यूज किए जाते हैं, ठीक है। मोस्टली जो आपके हार्डवेयर डिवाइसेस होते हैं ओएसआई मॉडल में, वो मोस्टली हार्डवेयर डिवाइसेस कहाँ पे यूज़ किए जाते हैं, फिजिकल लेयर में यूज़ किए जाते हैं। तो रिपीटर भी कहाँ पे यूज़ किए जाएंगे, फिजिकल लेयर, ठीक है। फिजिकल लेयर जो होती है वो सबसे नीचे वाली लेयर जो होती है उसको क्या बोलते हैं हम, फिजिकल लेयर बोलते हैं, ठीक है। और उसमें जो है वो मोस्टली क्या किए जाते हैं, हार्डवेयर यूज़ किए जाते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, moving from one website to another website. अगर आपको क्या करना है, एक वेबसाइट से दूसरी वेबसाइट पे मूव करना है, ठीक है। अगर आप क्या कर रहे हो, वेबसाइट्स यूज कर रहे हो, अगर एक वेबसाइट से आपको दूसरी वेबसाइट पे यू मूव करना है तो उस पर्टिकुलर प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, ठीक है, या उस पर्टिकुलर टास्क को हम जो है वो क्या बोलते हैं, अप्लाइंग बोलते हैं, मूविंग बोलते हैं, जंपिंग बोलते हैं या सर्फिंग बोलते हैं। जी बिल्कुल सर्फिंग बिल्कुल सही आंसर है, जिनका भी आंसर सर्फिंग है वो बिल्कुल सही आंसर है, ठीक है। सर्फिंग के साथ जो भी जा रहे हैं बिल्कुल सही जा रहे हैं। तो उस पर्टिकुलर प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, सर्फिंग, ठीक है। अगर एक वेबसाइट से दूसरी वेबसाइट पे जाना है तो उस पर्टिकुलर, जी बिल्कुल सर्फिंग बोलते हैं उसको। नेक्स्ट देखिए, the standard protocol of a internet is called, ठीक है। इंटरनेट का जो स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल होता है उसको हम क्या बोलते हैं, ठीक है, जो स्पेशली किसके लिए यूज किया जाता है, इंटरनेट के लिए ही यूज किया जाता है। इंटरनेट लेयर में आपको देखने को मिलता है वो ओएसआई मॉडल के, ठीक है। तो उस पर्टिकुलर प्रोटोकॉल को हम क्या बोलते हैं, जी बिल्कुल TCP/IP, ठीक है, TCP/IP, क्योंकि ये जावा जो है ये प्रोटोकॉल नहीं है, HTML प्रोटोकॉल नहीं है, फ्लैश जो आपके पास मेमोरी है, तो प्रोटोकॉल आपके पास इसमें एक ही है, वो कौन सा है, TCP/IP, ठीक है, TCP/IP जो है वो आपके पास एक प्रोटोकॉल है, ठीक है। तो ये बन गया आपके पास TCP ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल और ओब्लिक IP मतलब इंटरनेट प्रोटोकॉल, ठीक है। अगला क्वेश्चन, Hotmail is developed by, ठीक है, ये बिल्कुल बेसिक से क्वेश्चन हैं, ये क्वेश्चन जो होंगे वो बेसिक से क्वेश्चन हैं। Hotmail is developed by, Hotmail को जो है वो किसने डेवलप किया था? जी बिल्कुल ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल बोलते हैं इसको, ठीक है, TCP/IP प्रोटोकॉल्स होते हैं। तो स्पेशली डिजाइन किया गया है किसके लिए, इंटरनेट के लिए। सबीर भाटिया जी बिल्कुल सही है, इनका तो सबको पता होगा, ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर तो सबको पता होगा, ये बिल्कुल सिंपल सा और आसान सा क्वेश्चन है कि हॉटमेल जो डेवलप किया था वो किसने किया था, सबीर भाटिया जी ने जो था वो हॉटमेल को क्या किया है, डेवलप किया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, HTML is basically used to design, ठीक है, HTML क्या है, एक लैंग्वेज है, ठीक है, और HTML से भी बहुत सारे क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं, हम HTML के बारे में अभी पढ़ेंगे, ठीक है। फिलहाल सबसे पहले ये देखिए कि HTML जो वो बेसिकली किसके लिए यूज़ किया जाता है, तो वो वेब पेजेस को, ठीक है, वेबसाइट के जो पेजेस होते हैं उनको डिज़ाइन करने के लिए जो है वो किसका यूज़ किया जाता है, HTML का यूज़ किया जाता है। जी बिल्कुल, वेब पेजेस जिसका भी आंसर है वो बिल्कुल सही आंसर है, ठीक है। वेब वेब पेजेस के साथ जो भी जा रहे हैं वो बिल्कुल सही जा रहे हैं। मैं देख पा रहा हूँ बहुत सारे स्टूडेंट जो वेब पेजेस के साथ जा रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जी बिल्कुल, इसकी जो फुल फॉर्म होती है वो होती है आपके पास हाइपर टेक्स्ट, ठीक है, मार्कअप लैंग्वेज, ठीक है, हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज जो है वो इसकी फुल फॉर्म होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलिए, साइबर क्राइम्स इंक्लूड्स, ठीक है, साइबर क्राइम्स जो होते हैं, ठीक है, जैसे किसी की साइबर क्राइम्स जो है वो किससे अनु सिंह जी बोल रहे हैं कि बाद में ही देखते हैं स्पीड में। जी बिल्कुल बाद में देखिए, ठीक है। तो साइबर क्राइम्स की बात करें तो इलीगल एक्सेस, ठीक है, इलीगल एक्सेस कर, अगर आप किसी का इलीगली क्या कर रहे हो, किसी की वेबसाइट को एक्सेस कर रहे हो इलीगली या किसी के अकाउंट को अगर आप इलीगली एक्सेस कर रहे हो तो वो एक साइबर क्राइम है, ठीक है। नेक्स्ट आपके पास इलीगल इंटरसेप्शन, ठीक है, अगर आप क्या कर रहे हो कि इंटरप्ट कर रहे हो किसी की वेबसाइट्स को या किसी के अकाउंट को इलीगली, तो वो भी क्या है इन, ठीक है। सिस्टम इंटरफेस, किसी के सिस्टम में आप क्या कर रहे हो, इंटरफेस कर रहे हो, तो ये सारे के सारे जो है वो क्या है, साइबर क्राइम्स है। ऑल ऑफ these जो भी इस क्वेश्चन का आंसर होगा, ठीक है। आगे देखिए, अगर देखिए firewalls are used to protect against, ठीक है, फायरवॉल्स आपने सिस्टम में देखे होंगे कि फायरवॉल्स यूज होते हैं, ठीक है। तो फायरवॉल्स किसके लिए यूज होते हैं, ताकि आपके सिस्टम को कोई अनऑथराइज्ड एक्सेस ना कर पाए। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन ए, ठीक है, आपके सिस्टम को कोई अनऑथराइज्ड एक्सेस ना कर पाए, इसके लिए यूज होते हैं हमारे फायरवॉल्स। जी बिल्कुल ऑप्शन ए के साथ जो भी जा रहे हैं वो बिल्कुल सही जा रहे हैं। 22 का ऑप्शन ए ही होगा, ठीक है जी बिल्कुल सही है। टोटल 25 क्वेश्चंस है, ठीक है। इसको देखिए, in how many views you can create a table in MS Access, ठीक है, व्यूज नहीं होगा यहाँ पे, वेज होगा, ठीक है। यहाँ पे आपके पास क्या होगा, वेज, कि कितने तरीकों से आप जो है वो एक एम एस एक्सेस में टेबल क्रिएट कर सकते हैं। अगर आपको टेबल क्रिएट करना है कितने ऐसे तरीके हैं जिससे आप क्या कर सकते हो, एम एस एक्सेस में टेबल क्रिएट कर सकते हो, ठीक है। तो व्यूज ही होगा यहाँ पे, वेज नहीं होगा, ठीक है। व्यूज ही, व्यूज देखने ना आपको कि कितने व्यूज हैं एम एस एक्सेस में टेबल को क्रिएट करने के कितने व्यूज हैं। हाँ व्यूज ही होगा यहाँ पे, वेज नहीं होगा कि कितने व्यूज होंगे, ठीक है। तो इसमें आपको जो वो दो टाइप के व्यूज देखने को मिलते हैं, दो टाइप के व्यूज देखने को मिलेंगे आपको। एक आपके पास आ गया डाटा शीट व्यू, ठीक है, और एक आपके पास आता है डिजाइन व्यू, ठीक है। एक डाटा शीट व्यू आता है, दूसरा आपके पास आता है डिजाइन व्यू, ठीक है। ये दो व्यूज जो वो आपको देखने को मिलते हैं। ये बिल्कुल ऑप्शन ए होगा इस क्वेश्चन का आंसर, ठीक है, समझ गए। नेक्स्ट देखिए, ठीक है, दो व्यू हैं, एक डाटा शीट है, दूसरा कौन सा है आपके पास, डिजाइन व्यू। नेक्स्ट देखिए, Linking the computer with the communication, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है ये, ठीक है, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है कि अगर किसी कम्युनिकेशन सिस्टम में अगर आपको कंप्यूटर्स को लिंक करना है तो उस पर्टिकुलर को हम क्या चीज़ बोलते हैं, ठीक है।
कौन सा वर्ड यूज करते हैं हम अगर आपको क्या करना है, कंप्यूटर्स को लिंक करना है किसी कम्युनिकेशन सिस्टम में? जी बिल्कुल, उसको हम क्या बोलते हैं, नेटवर्किंग। ठीक है, नेटवर्किंग का क्या काम होता है? नेटवर्किंग का काम यही है कि दो या दो से ज़्यादा सिस्टम को किसी कम्युनिकेशन सिस्टम में क्या करना है, आपने कनेक्ट करना है। ठीक है, तो उस पर्टिकुलर प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, नेटवर्किंग बोलते हैं। नेक्स्ट देखिए, transmission of computerise data from one location to another location. ठीक है, अगर आपको क्या करना है कि डाटा को एक लोकेशन से दूसरी लोकेशन पर लेकर जाना है, ठीक है, तो उसको हम क्या बोलेंगे, डाटा ट्रांसफर बोलेंगे, डाटा फ्लो बोलेंगे, डाटा मैनेजमेंट बोलेंगे या डाटा कम्युनिकेशन बोलेंगे। ठीक है जी बिल्कुल, ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही होगा कि उस पर्टिकुलर प्रोसेस को हम बोलेंगे डाटा कम्युनिकेशन। ठीक है, कि हम डाटा के साथ क्या कर रहे हैं, कम्युनिकेट कर रहे हैं। ठीक है, अगर आपको डाटा को क्या करना है, एक जगह से दूसरी जगह पर लेकर जाना है, तो उसको ना तो हम डाटा ट्रांसफर बोलते हैं, ना डाटा फ्लो बोलते हैं, ना डाटा मैनेजमेंट बोलते हैं। उस पर्टिकुलर प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, डाटा कम्युनिकेशन। ठीक है, तो ये आज के कुछ कंप्यूटर के बेसिक्स से क्वेश्चन थे। ठीक है, धीरे धीरे हम जो वो क्वेश्चंस के लेवल्स को भी बढ़ाते जाएंगे और जिस टाइप के क्वेश्चन जो वो JOA IT में आते हैं उस टाइप के क्वेश्चन भी हम डिस्कस करेंगे और किस तरह से उसको सॉल्व करते हैं उनको भी हम देखेंगे। ठीक है, तो कैसा लगा आज का सेशन आपने कमेंट सेक्शन में बताना है। ठीक है, और अगर कुछ सजेशंस हैं तो वो भी आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। कुछ पर्टिकुलर टॉपिक्स हैं जिन पे जो स्पेशली हमको फोकस करना चाहिए तो उसके बारे में भी आप बता सकते हो। ठीक है, मिलते हैं कल के सेशन में, तब तक के लिए thank you so much, have a nice day and keep watching our videos.